हेलो आवरीवन, वेलकम तो आवर यूटूब चैनल, इन दीस वीडियो वी विल डसकूस दी अप्लिकेशन ओफ दिस्टूबिशन ला, इट इस अन इंपोर्टेंट टोपिक, कुशन ओफनली आस्क, देखो, कुशन कैसे आ सकता है, जैसे डिफाइन करूं, डिस्टूबिशन लो, एंडिस अप्लिकेशन, तो आपको क्या करना पलेगा, सबसे पहले हम डिस्टूबिशन लो को डिफाइन करेंगे, जो भी हमने स्टार्टिंग में पढ़ लिया था, एंडिस अप्लिकेशन, जैसे इसकी टोटल 6 अप्लिकेशन, बुक में डिटेल से बता रखें, जो ह हमार लास्ट टोपिक है, डिस्टूबिशन लोट चैप्टर का, एंडिस्टूबिशन, पूछे जाते हैं आपसे अप्लिकेशन की, जैसे स्पेशली भी पूछ लेता है, नेम देकर, जैसे आज इन एक्स्ट्रक्शन प्रोसेस में, या सोलिबिटी ऑफ सोल्यूट, इन सोल में, ठीक है, देखो, हम डिस्टूबिशन ला को पढ़ चुके, उसमें क्या देकर करते थे हम, कि आपके पास क्या होता था, एक सोल्यूट ले देते हैं, हम तू इमिशेबल सोल्यूट, सोल्यूट को हम उसमें डालते थे, सोल्यूट दिस्टूबिशन हो जाता था दोनों पास, and solvent आपके पास true होते थे, दो सोल्यूट लेते थे हम, तो उसकी सोल्यूट को हम कैल्कुलेट कर शकते हैं, यह हमें पता है, देखो, जब आपका कोई भी सोल्यूट है, उसको हम सेक करते हैं, किसके साथ दो आप एमिशेबल सोल्यूट के साथ में, तब उसमें हमने ड concentration है, वो किसके एकोल हो जाती है, जो solubility है, concentration directly हो जाती है, solubility के, और C2 जो second solvent की, वो भी S2 के, तो हमारे पास क्या आजाता है इसमें, कि जो concentration first वाले की solute की in solvent में, and यह second solvent की, वो किसके एकोला जाती है, solubility के भी S, equal to किसी K के, कि हमारा distribution लोग कोफिशेंट होता, तो यहा solubility आपकी solute की in solvent, second way, क्योंकि solute तो हम एक के लिए थे थे, solvent दो होते थे आपके पास, तो हम क्या कर शकते हैं, अगर हमको देखो, इसकी value बताओ, अगर हम distribution जो constant है, इसकी value हम find out कर ले, तो solubility, एक solute की हमें बताओ, तो हम second solvent की calculate कर शकते हैं, तो यह हमारे पास value है, जैस आपके पास एक solute की, solvent में उसकी solubility concentration की value मिलेगी, and distribution coefficient की, तो second वाली की हम calculate कर शकते हैं, तो यह उसकी application होगी, simple नहीं, आपको बताना है कि कैसे हम calculate कर शकते हैं, one example भी ले सकते हैं, यह सिधा बता सकते हैं, कैसे हैं, अब देखो second आता है आपका important distribution indicator, अब यह आपे देखो indicator वैसे आपने पढ़ाओगा, जैसे हम titration करते हैं lab में, जैसे acid based titration करते हैं, उसमें एक indicator होता है, वो indicate करता है, कि reaction complete होगी, जैसे color change हो जाता है, जहाँ पे end point आता है, यह all things आपको पता है, अब यहाँ पे देखो, distribution की कैसे application है, जैसे हम क्या करेंगे, हमें पता है कि अलग different type of solvent लेते हैं, वो dissolve होता है, जब हम कुछ भी solute डालते हैं, जो उसमें solvent में, तो इसका क्या होता है, जब कोई भी solvent add कर रहे हैं, जैसे आपका कोई भी dilute solution ले लिए हमने, यह उसमें कोई दूसरा solvent डाल दिया, तो उसमें कुछ color का change हो गया, तो वो indicator की तरह रख करेगा, क आपके reaction complete हो रही है, जैसे हम यहां पर हम example से देख सकते हैं, कैसे, जैसे indicator क्या होगा, उसकी हम कोई भी हो सकता है, जैसे आपका कोई भी solute ले सकते हैं, for example हम क्या ले लते हैं, जैसे आपके पास एक dilute solution ले लिए हमने, किसका iodine को, ठीक है, किसके अंदर ले लिए हमने water के आला हमने, जो carbon disulfide में, अब हमें IOT, जो IOT, iodine है, और जो carbon disulfide है, इन दोनों का जो K है, distribution coefficient की value, वो हमें पता है, जैसे इतनी होती है, 400 something, ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, कि हमने extremely dilute solution लिया, किसका iodine का, उसको हम estimate करेंगे, कुछ drops हम उसमें क्या डाल रहे हैं, carbon disulfide, ठीक बाद में आपका पसी कैसा clear देता है, आपका deep violet color produce हो जाता है, जब आप carbon disulfide को डाल रहे हो, ठीक है, deep violet, और ये solution को हम titrate करते हैं, किसके against में, जैसे sodium thiosulfide, इसको बलते है, Na2, Us2, O3, ठीक है, जैसे हम titration किसी के against कर रहे हैं, तो हम यहाँ पी इस solution को titrate करते है, sodium hypo thiosulfide, तो अब हमारे पास क्या हो जाता है, दब तक हम इसको titrate करेंगी, carbon disulfide को इसमें डालेंगी, इसके against में कर रहे हैं, तब तक आपका violet clear नहीं, डिसपियर नहीं हो जाता है, तो यहाँ इस reactions में, आपका carbon disulfide है, जो CS2, वो कैसा काम कर रहा है, कैसे serve कर रहा है जी, distribution indicator, ठीक है और किस titration में, iodothermik titration में, जिसमें आपका पास क्या produce हो रहा है, iodine को हम produce कर रहे हैं, during titration में, तो इसके application में, जैसे simple आपका distribution indicator में को क्या बताना है, हमें बताएगी, जैसे कोई भी solute solvent में dissolve, अब हम जैसे example से बता दो, जैसे आपका iodine और water का solution था, यह colorless था, ठीक है, डाल रहे है, carbon disulfide, यह डाल रहे है, saturated, पहले तो यह कुछ, इसमें digital हो जाएगा, पास आउट हो जाएगा, और बाद में आपका deep violet color produce हो जाएगा, और यह हम तब तक डालेंगे, इसके अगें, तब तक आपका यह disappear नहीं हो जाता color, तो means, यहाँ पे देखो, अब यह indicator की त था, concentration directly solubility के हो जाती है, और यह आपका distribution indicator में, आप example के help से बता सकते हैं, अब देखो, थर्ड आता है, कि determining extent of association, यह dissociation of a solute in solute, देखो, last video में हमने क्या discuss किया था, हमने case पढ़ा था, कि देखो, हमारे जो distribution slow थी न, वो invalid कब हो जाती थी, जब आपका, जब solute की state change हो जाती थी, तब वो association या dissociation, वो हमने calculate कर लिया था, क्योंकि association में क्या आया था, आपके पास C1, and C2, and C2, and dissociation में हमने calculate कर लिया थी, अब हमें extend कि कि कितना आपका association कर रहा है, कोई भी solute, या कितना वो dissociation कर रहा है, solvent के साथ में, तो उसको हम determine कर सकते हैं, यह इसके application आपके distributions था, अब देखो, हमने देखा था कि distribution slow के अलब से, जब कोई भी molecular state है ना, solute की, solvent उसको हम determine कर सकते हैं, simple आपका जैसे, यह तो उसके distribution low coefficient होता है, जैसे C1 का मिन्स क्या होता था, कि concentration solute की solvent first में, और यह second वाले, उन देनों का ratio की, जो कि आपका distribution low coefficient था, अब हमने माल लिया, कि ज जोड़ना होता है, तो पार्टिकल, जैसे आपके NX पार्टिकल कमईनों के complexion, और अने action, वो dissociation में क्या होता है, जैसे एक है, वो two में dissociate हो रहा है, ठीक है, अब हमने माल लिया, having, इसकी माल लिया, जो c2 है, अब हम distribution slow modify है, वो हम calculate कर चके था, कि इतनी आई थी, वो आपक value बता हो, तो NK value निकालने के आपके पास 2V है, एक तो आपका होता है, heat and trial method, एक होता है logarithm method, यह दोनों भी आपको explain करने है, logarithm method होते है, heat and trial method, heat and trial में क्या होता है, हमें पता है, कि जैसे C1 by C1 का ratio देख रहा है, जैसे numerical आएगा आपके पास, तो concentration solute की solute, first mean में मिलेगी, second value में मिलेगी, 2 या 3 आपको मिलेगी, concentration की value, उनका आप ratio find out करोगे, ratio हम find out करते हैं, तब कि की value अगर constant आजाती है, मैंसे देखो, first game हमने माले 2.30 है, इसकी माले 3.1 है, 2.32, मैंसे यह constant value आजाती है, तब हमें पता चलता है, कि यह valid हो रही है, जो अब इनकी value जैसे है, से suggest हो कि अब हमने hidden trial method में तो आप simple कर सकते हो, अब logarithm method में क्या होता है, k की value होती है, आपके पास c1 by n under root c2 की, अब n का में n, देखो, इसको हम क्या लिख सकते है, c1 by n under root मिंच क्या है, आप c2 का nth root है, 1 by n, लिख सकते हैं इसको, root है, 1 by nth root होता है, equal to minimalia k, अब यहां से देखो c1 के value क्या होगी, अब का पास, c2 की power 1 by n into में, अगया, ठीक है, के तो हमने कर लिख, अब आप taking log ले लो, दोनों side, तो क्या हो जाएगे आपके पास, log c1 equal to आगया, log दिख हम लेंगे, तो यह power आगया जाएगी, 1 by n, तो यह जाएगा, 1 by n log c2, plus में log k, हमें पता है, log a into b c2 के होता है, log a plus log, तो कर लिख, अब हमने कर लिख, दो experimental value आगा, अब के पास, एक तो constant क्या होगा, c1, एक c2, तो कैसे करेंगे, जैसे एक तो आगा, आपके पास log c1 के लिख, 1 by n log c2 है, plus में log k, ठीक है, इतना कर लिख, अब हम क्या करेंगे, कि यह तो first वाले के लिख, जैसे यह तो होगा, first case, second के लिख करेंगे, वो भी ऐसी, log c2 क्या हो जाएगा, आपके वास, 1 by n log c1, अब प्लस में क्या है, log k, अब देखो, यह question, first मालो, second, इसमें से यह subject कर दो, तो क्या जाएगा, log of, देखो, c1, minus me log c2, equal to आगा, देखो, 1 by n, यह subject हो जाएगा, log के से log of k1, c1, n की value निकालेंगे, तो यहासे क्या हो जाएगी, देखो, log of c2, minus me log of c1, यह हो जाएगा, log of c1, minus me log, c1, ठीक है, अब c1 की term ही माल सकते हुए, इसको dash में ले लो, जैसे यह c1 के लिए था न, आपने, यह c1 dash माल ले, यह second term के लिए, same हो जाएगा, c2, तो यहाँ n की value निकाल सकते हैं, क्योंकि हम c value में लेकी concentration की, तो हम उसका logarithm ले ले लेंगे, तो यहां से n की value, यह n की value हम यह पूट कर देंगे, तो यह ratio निकलाएगा आपका, तो यह two method भी आपको explain करने हैं, जैसे आपको determine आ जाए, कि determine extent of association या dissociation, solute का solvent में, तो आप पहले कैसे होता है, association का case आपको discuss, जैसे यह value आती है, आपके पास, यहां से जो n की value हम calculate कर लें, तो उसको two way हो सकते हैं, तो हम logarithm में, यह heat and dial method होता है, तो आपको दोनों explain करने हैं, तो in this video हमने क्या discuss कहा है, कि three applications को पढ़ा हैं, next three, जो वीडियो होगी, हम उन three applications को पढ़ेंगे उसमें आपका एक distribution indicator है, and degree of idealysis, वो भी important application है, आपका question पूछे जाते हैं, if you have a inquiry, please comment it, I hope आपको समझ आया होगा, thanks for watching my channel.